दीपक में ये अद्भुत चमत्कार आपको हमारी और बहुत सारी वीडियो में भी मिलेगा, आप ज़रूर देखना। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है कि आपके दीपक जला रखा है, बहुत सुंदर फूल बना हुआ है और प्रकाश ऊपर से उड़ रहा है, ये बहुत ही शुभ संकेत है। यही संकेत आप महसूस करोगे। आप देखो, इनका दीपक देख सकते हैं, इन्होंने दीपक को आसन दे रखा है। दीपक को आसन देना ज़रूर चाहिए। आसन का मतलब उसको बैठने का एक स्थान दिया गया है और ये आसन आप किसी भी चीज़ का दे सकते हैं। इस विषय पर मैंने पहले वीडियो बना रखी है, आप उनको देख लेना। दूसरा, हम जब दीपक जलाते हैं, हमारा दीपक बहुत साफ़ सुथरा होना चाहिए। जैसे इनका दीपक है, बहुत साफ़ सुथरा है। और जब हम दीपक जलाते हैं और हमारे जो सामने जिस भी देवी देवता की हम स्थापना करते हैं, उन्हें वस्त्र पुष्प धारण करवाने चाहिए, जो इन्होंने कर रखा है। दूसरा, जो इनकी ज्योति का उड़ना, जो एक तरह से चमत्कार है या भक्ति का एक प्रभाव है, ये मैं ये नहीं कह सकती ये बहुत सारे लोगों के साथ होता है, ये बहुत कम लोगों के साथ होता है जिनकी भक्ति में बहुत ज़्यादा ये कह सकते हैं प्रभाव आ जाता है, जिनके जीवन में एक तरह से ऐसा प्रकाश आ जाता है जिसको कहते नहीं, जब हम कहते हैं हमारा जो सेवन चक्कर होता है, सातवां चक्कर, जब उस पर काम होता है तब ऐसा लगता है कि बहुत सारी ऊर्जा को हम खींच रहे हैं, हम ब्रह्मांड की सारी ऊर्जा हमारी तरफ आकर्षित हो रही है। ऐसे ही जब हमारा दीपक, क्योंकि मैंने सदैव कहा है कि दीपक अगर आप जला रहे हो, दीपक आपके घर की शक्तियों का सूचक है। अगर आपके घर में प्रेत बाधा है तो वो भी दिखाई देगी, उस पर भी वीडियो है, प्रेत बाधा से ग्रसित बहुत सारी videos हैं, वो इसलिए मैं आपको बताती हूँ ताकि आप उन videos को देख सकें, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है कि दीपक की आकृतियाँ सारी शुभ होती हैं, कईयों को लगता है सारी अशुभ होती हैं। ना सारी शुभ होती हैं, ना सारी अशुभ होती हैं, सबका अलग-अलग अर्थ है। और 2000 वीडियो हैं, प्लीज़ उनको आप देखें और आपको बहुत सारा ज्ञान प्राप्त होगा। दीपक की ये अवस्था क्यों है, क्यों है? क्योंकि अग्निदेव को हम बुलाते हैं अपने इष्ट को भोग प्रदान करने के लिए। बहुत जब वो खुश होते हैं तो हमारी दीपक की लो बहुत ऊंची जाती है, बहुत ऊंची जाती है, क्योंकि वो देवता उस टाइम विराजमान हो जाते हैं, उनका एक तरह से प्रभाव हम देखते हैं। और जब हमारे साथ ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा शक्तियाँ हमारे घर में विराजमान हो जाती हैं, या ये कह सकते हैं उनका घर बहुत पवित्र हो चुका है, तब हमारे दीपक का प्रकाश उड़ेगा भी। क्योंकि जब कोई भी चीज़ें हम बिखेरते हैं तो वो उड़ती भी है।
कहा जाता है कि जो चीज़ हम अपने, हम जो विचार बोलते हैं उसकी भी हवा बनती है। कोई भी कार्य कर रहे हैं उसका भी प्रभाव आता है। ऐसे ही दीपक का जो प्रकाश जल रहा है उसमें अलौकिक शक्तियाँ आ रही हैं, तो वो पूरे वातावरण को शुद्ध कर रही हैं। और अगर यही चमत्कार किसी को अपनी आंखों से देखना है, जिनके मन में बहुत जिज्ञासा है, तो आप जा सकते हैं माता ज्वाला, वहाँ पर भी ऐसा मैंने चमत्कार देखा है। अपनी आंखों से हम देखने के बाद ही कुछ चीज़ों को मानते हैं, तो आप वहाँ जा सकते हैं। और मैं ज़रूर ये कहना चाहूँगी, मेरे पास जितनी भी आकृतियाँ आती हैं, दूर दूर से आती हैं, सभी अलग-अलग भक्तों की आती हैं। आप चैनल को देखोगे तो आप बात समझ जाओगे। इसलिए बोलो जय माता रानी की।